अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा मसाले वाली machli ka salan, एकदम देसी स्टाइल में, वो जो उंगलियां <laughs> चाटते रह जाते हैं वाला होता है ना एकदम फीलिंग, वैसा वाला सालन बनाते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी machli ka salan बनाते हैं। मच्छी की ग्रेवी कहिए, मसाले वाली मच्छी की ग्रेवी। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने इस रेसिपी के लिए रावस मच्छी ली है, बट आप आपकी मनपसंद जो आपको चाहिए मच्छी ले लीजिए, आधा किलो जितनी। मैंने ये लिए है रावस, आप चाहें तो पापलेट ले सकते हैं, रोहू ले सकते हैं, कोई भी आपकी मनपसंद मच्छी लीजिए। और उसे इस तरीके से मैंने ये जो मोटा सेंधा नमक, जाड़ा नमक, मैं तो जाड़ा नमक कहती हूँ, उसे मैंने लगा दिया है बहुत ज़्यादा अच्छे से, आगे पीछे नमक लगा दिया। और अब मैं इसे है ना आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देती हूँ ढक कर, सो that इसमें नमक चढ़ेगा। अच्छा, उलट पलट करके अच्छे से नमक लगाइएगा, और ज़्यादा भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन मत लीजिए क्योंकि ये धुलने ही वाला है। तो मैं आधे घंटे के लिए इसे मैरिनेट करके रख देती हूँ। आपके पास आप चाहें तो पौना घंटा भी रख सकते हैं। आधा घंटा पौना घंटा हो जाए तो एक कटोरी के अंदर वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच नमक डाल दीजिए, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और थ्री फोर्थ या एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये मसाला है, आप देख सकते हैं। अब आ, पौने घंटे के बाद, मैंने तो पौना घंटा रखा था, पौने घंटे के बाद मैंने मच्छी को बहुत ही अच्छे से धो लिया। जो भी नमक मैंने लगाया था, ज़्यादा ही लगाया था, तो वो सारा निकल गया। अब उसे मैं अच्छे से फिर से वही प्लेट के अंदर डाल दी और ये जो ड्राई मसाला है उसे मैं बहुत अच्छे से ये मच्छी के ऊपर वेल कोट कर देती हूँ। आगे भी लगाइए, पीछे भी लगाइए, अगर कोई बीच में अगर आपको ऐसा लगे कि स्पेस है तो उसमें भी लगा दीजिए मसाला, सो that अंदर तक जाए ना हमारा मसाला, तो अच्छा फ्लेवर आएगा मच्छी के अंदर। जब आप मच्छी में मसाला पूरी तरीके से अच्छे से उलट पलट करते हुए लगा दें चारों ओर, तो इसे ढक कर फिर से आधे घंटे के लिए फ्रिज में मैरिनेट होने रख दीजिए। मच्छी को मैरिनेट होके आधा घंटा हो चुका है, तो यहाँ पर मैंने फ्राई पैन रख दिया है। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और तेल अपने स्वाद अनुसार डालकर उसे बहुत अच्छा गर्म कर लीजिए फास्ट आंच पर। जब अच्छा गर्म हो जाए तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के हमारी जो मच्छी है ये सारी इस तरीके से लगा दीजिए। मैं सारी डाल देती हूँ, आधा किलो ही है मच्छी और इसमें मेरे जो फ्राई पैन में वो समा भी रही। अगर आपके फ्राई पैन में समाए ना तो आप बैचेस में बना सकते हैं। अब पीछे की साइड दो मिनट फास्ट आंच पर पकने दीजिए। जब दो मिनट, एक दो मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और इसे पलटने पर भी एक डेढ़ मिनट तक पकाएं और उलट पलट करते हुए ना अच्छे लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए वहां तक आप पका लीजिए, क्योंकि हमें पूरी तरीके से नहीं पकाना है। तब भी आप ये जो दो दो मिनट भी रखोगे ना, इतने में तो ये मच्छी आप देख सकते हैं पीसेस भी थोड़े पतले हैं, तो बहुत ही जल्दी पक, मच्छी है ना बहुत ही जल्दी पक जाती है। तो अब बाय the time मैं यहाँ उलट पलट करके दो दो मिनट, दोनों दो मिनट पीछे और दो मिनट आगे जो पका रही हूँ उसमें तो नाइन्टी परसेंट मच्छी पक जाएगी। तो अब मैं इसे अच्छे से थोड़ा सा डार्क स्पॉट्स दिला देती हूँ दोनों ओर से, ज़्यादा नहीं कर पाऊंगी क्योंकि फिर ज़्यादा करूँगी तो मच्छी पूरी तरीके से गल जाएगी और हमें मसाले में भी थोड़ा फ्राई करना है हमारे ग्रेवी के अंदर। तो आप देख सकते हैं दोनों ओर से लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई है मच्छी। तो मैं इन्हें निकाल कर साइड पर रख देती हूँ इस तरीके से।
चलिए ये सारी मैंने फ्राई कर ली और बढ़िया सी फ्लेवरफुल हो गई है। तो अब हम ग्रेवी बना लेते हैं। तो यही तेल जो है मैं इसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। कढ़ाई या फ्राई पैन के अंदर जिसमें भी आप बना रहे हो उसमें ये वाला तेल डाल दीजिए सारा, तो मच्छी का फ्लेवर आएगा ना ये वाले तेल के अंदर। अब यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को ना आ, पीस लिया था थोड़ा सा पानी डालकर। अब ये सारा प्याज डाल दीजिए इसके अंदर और एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसे बार बार चलाते हुए चार पाँच मिनट तक भून लीजिए। आप चाहें तो मीडियम आंच कर सकते हैं या फिर फास्ट आंच भी रख सकते हैं। मैंने मीडियम आंच पर रखा है। चार पाँच मिनट तक मैं इन्हें भून लेती हूँ। मुझे थोड़ा सा तेल कम लगा तो आपने देखा मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है बीच में। चार पाँच मिनट में अच्छे से भून चुके हैं, आप देख सकते हैं प्याज और अदरक लहसुन तो भून ही चुका है। तो अब यहाँ पर मैं दो मीडियम साइज़ के टमाटरों का पेस्ट डाल देती हूँ। कुछ नहीं, मिक्सर जार के अंदर डालकर पीस लीजिए और इसे एक बार चला लीजिए। चूल्हा मीडियम पर ही है। अब इसमें मैं डाल देती हूँ वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, तीन छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर और दो छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मेरा नॉन स्पाइसी, अगर आपका स्पाइसी हो तो आप कम डालिएगा या अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिए स्पाइस हमेशा। अब इसे बार बार चलाते हुए मीडियम आंच पर भून लीजिए मसालों को भी और टमाटरों को भी। तकरीबन तीन चार मिनट लगेगी। अच्छा, साइड पर ना मैंने इसमें जिसमें निकाल कर रखा था ना, जो डिश के अंदर जो मच्छी को फ्राई करके रखा था तो छोटी लग रही थी, तो मैंने ट्रांसफ़र कर दिया बड़ी प्लेट में। तो इसका जो मसाला बचा था यानी कि तेल जो भी था वो मैंने इसमें डाल दिया। अब इसे बार बार चलाते हुए तीन चार मिनट तक भून लीजिए। नमक मैं अभी डाल रही हूँ, आप आपके हिसाब से नमक एडजस्ट कर लीजिए। और आप देख सकते हैं चार पाँच मिनट के अंदर आप देख सकते हैं टमाटर भी थोड़े से कम हो गए, पानी सूख गया है और मसाला भून गया है और तेल छूटने लगा है। तो यहाँ पर मैंने आधा कप पानी जो मिक्सर जार था जिसमें टमाटर मैंने पीसा था उसके अंदर चलाकर मैंने इसमें डाल दिया। अब इसे एक बार चला लीजिए, चूल्हा स्लो आंच करके ढक कर इसे तब तक पकने दीजिए जब तक तेल नहीं छूट जाता, तो तब तक मसाला भी भून जाएगा। चलिए छः सात मिनट हो चुकी है, मसाला अच्छे से भून चुका है। अगर आपको लगे मसाला भुना हुआ नहीं और फिर से आपको मसाला भुनना है, कोई बात नहीं, वन फोर्थ कप जितना पानी डालकर एक बार मिक्स कर लीजिएगा और ढक कर उसे स्लो आंच पर पकने दीजिएगा। तब तक पकाइएगा जब तक तेल नहीं छूट जाता। बट यहाँ मेरा परफेक्टली हो चुका है। तो मैंने एक कप पानी डाला है इसके अंदर, चूल्हा मीडियम आंच कर दिया और यहाँ पर मैंने आधा छोटे चाय का चम्मच भर कर गरम मसाले का पाउडर डाला है। नमक थोड़ा एडजस्ट कर लीजिए और मिक्स कर लीजिए। अच्छा, मुझे पानी कम लग रहा है, अब ये टोटली आपके ऊपर है, तो मैंने डेढ़ कप पानी डाला। अब आप चाहें तो एक कप पानी डालें, आप चाहें तो डेढ़ कप पानी डालें, ग्रेवी टोटली आपके ऊपर है। मुझे थोड़ी ज़्यादा ग्रेवी लगती है, इसके लिए मैंने डेढ़ कप डाला है। अब आप चाहें तो दो कप भी डाल सकते हैं। अब इसके अंदर मैं एक उबाल आ जाने देती हूँ। चूल्हा मीडियम पर है, अच्छा उबाल आ जाए तो ये हमारी जो मच्छी फ्राई करी हुई है बढ़िया सी मज़ेदार सी, और ये जैसे मैंने कहा चार मिनट के अंदर तो नाइन्टी परसेंट ऑलमोस्ट गल चुकी है, क्योंकि पतले पतले थे ना मेरे ये इसके पीसेस। तो अब ये उबाल आ जाती तो ये मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये मच्छी फ्राई करी हुई डाल देती हूँ। अभी मच्छी फ्राई करने का मकसद ये था कि थोड़ी सी फ्लेवरफुल मच्छी लगेगी तो और मज़ा आएगा टेस्ट में। ये जो प्लेट है इसके अंदर का भी सारा मसाला ले लीजिए, कुछ भी चीज़ वेस्ट मत कीजिएगा।
उसे एक बार हल्के हाथ से चलाइएगा, एकदम डेलिकेट होती है मच्छी, उसे ज़्यादा भी मत चलाइए कि वो टूट जाए। अब इसे पकने दीजिए। मैं हमेशा मीडियम आंच पर तीन चार मिनट तक पकने देती हूँ, सो दैट मच्छी बाकी की जो गली नहीं है वो गल जाए। अब एंड में इस तरीके से चलाइए भी मत चम्मच, सिर्फ हिला लीजिएगा कपड़े से। चलिए तीन चार मिनट हो चुके हैं तो मैं चूल्हा कर देती हूँ बंद और थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल देती हूँ इसके ऊपर। अब आपको ये है कि मेरे को मच्छी गलेगी कि नहीं गलेगी कैसे पता चलेगा, राइट? मैं तो मच्छी वाला हूँ तो मुझे पता है, मेरे डैडी और मेरे दादा <laughs> मच्छी का करते थे तो मुझे पता है मच्छी गलती कैसे है और देखने से ही पता चल जाता है। बट आपको पता नहीं चलेगा तो आप छुरी इंसर्ट कीजिएगा ना और एकदम आसानी से चली गई, मतलब मच्छी गल चुकी है। हल्का भी आपको प्रेशर लगे इसका मतलब मच्छी अभी भी होनी बाकी है, एक दो मिनट और उसे मीडियम आंच पर रहने दीजिएगा। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि जब आपको सालन को सर्व करना है उसी समय आप ये machli ka salan बनाइएगा, ग्रेवी तभी ही बनाइएगा। पहले से बना के रखने के बाद फिर आप बोलो कि मैं गरम करके देती हूँ, तो आप गरम ज़रूर कर सकते हो, लेकिन उससे क्या होगा कि आपकी मच्छी बहुत ज़्यादा गल जाएगी, यानी कि छूटने लग जाएगी। तो हमें तो हमेशा एंड टाइम पे ही जब मुझे सर्व करना होता है तभी ही मैं machli ka salan बनाती हूँ। अब अगर आपकी ग्रेवी बहुत कम लग रही है तो कोई बात नहीं, वन फोर्थ कप या आधा कप जितना पानी गर्म करके ये ग्रेवी के अंदर डाल दीजिएगा, हल्के हाथ से चला लीजिए और इसे स्लो आंच करके दम पे दो तीन मिनट तक रहने दीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।